Haryana at 9 PM news channel में आप सबका स्वागत है। आइए आपको कराते हैं खबरों।
खरखौदा में डॉक्टर सेठी के अमर अस्पताल में अब आधुनिक ओटी का हुआ निर्माण। अब खरखौदा में ही मिलेगी आधुनिक चिकित्सा सुविधाएँ। आँखों की हर तरह के इलाज व ऑपरेशन के लिए नेत्र रोग विशेषज्ञ डॉक्टर प्रियंका पटेल।
शहर की प्रताप कॉलोनी में एक मोटरसाइकिल सवार महिला का पर्स छीनकर फरार हो गया। महिला उमा ने पुलिस को शिकायत देते हुए बताया कि सेठी अस्पताल खरखौदा में वह कैशियर के पद पर कार्य करती है और किराए के मकान में प्रताप कॉलोनी में रहती है। वह शाम के करीब सात बजकर पंद्रह मिनट अपनी ड्यूटी करके घर जा रही थी। इसी दौरान जब वह प्रताप स्कूल के गेट नंबर एक के पास पहुँची तो एक अज्ञात मोटरसाइकिल सवार उसका पर्स छीनकर भाग गया। लूट की वारदात होने पर उसने पुलिस को सूचना दी। महिला ने शिकायत में पुलिस को बताया कि उस पर्स के अंदर चैन, मोबाइल और पंद्रह हजार रुपये कैश थे। फिलहाल पुलिस ने महिला की शिकायत पर मामला दर्ज करते हुए जाँच शुरू कर दी है। पीओ स्टाफ सोनीपत की पुलिस ने दो युवकों को दो अवैध पिस्तौल सहित गिरफ्तार करने में सफलता हासिल की है। गुप्त सूचना के आधार पर सन्नी निवासी अदियाना जिला पानीपत हाल देवी लाल नगर गोहाना, जिसके पास अवैध देसी पिस्तौल व एक जिंदा रोंद मिला है, उसे खरखौदा के खांडा रोड से काबू किया गया है। वहीं दूसरा युवक नीरज वासी कथुरा हाल गोहाना को खरखौदा के सापला रोड बाईपास से काबू किया गया है, जिसके पास अवैध देसी पिस्तौल व एक जिंदा रोंद मिला है। पुलिस ने दोनों युवकों के खिलाफ मामला दर्ज कर जाँच शुरू कर दी है। पशुपालक की भैंस व कटिया चोरी। हलालपुर गाँव में चोरों ने एक पशुपालक की भैंस व कटिया को चोरी कर लिया है। सतीश कुमार ने बताया कि वह अपने घेर में तीन भैंस व एक कटिया बांधकर पास के कमरे में सो गया था। रात्रि के समय उसे पशुओं के चलने की आवाज़ सुनाई दी। उसने कमरे से बाहर आकर देखा कि एक व्यक्ति उसकी भैंस को लेकर जा रहा है। वह उस व्यक्ति को पकड़ने के लिए उसके पीछे भागा। उसे आगे चल कर देखा कि एक पिकअप गाड़ी स्टार्ट खड़ी है, जिसमें उसकी एक भैंस व कटिया है। चालक गाड़ी को भगा कर ले गया। पुलिस ने मामला दर्ज कर जाँच शुरू कर दी है। नेशनल फेडरेशन विश्व कप के लिए हरियाणा टीम का प्रताप स्कूल खरखौदा में हुआ ट्रायल। नेशनल फेडरेशन विश्व कप के लिए हरियाणा टीम का ट्रायल प्रताप स्कूल खरखौदा में संपन्न हुआ। ट्रायल में हरियाणा के विभिन्न जिलों से 120 खिलाड़ियों ने भाग लिया। ट्रायल का शुभारंभ द्रोणाचार्य अवार्डी ओम प्रकाश दहिया व academic director doctor Subodh Dahiya ने बाउट आरंभ करवाकर किया। लड़कियों की टीम में 45 किलोग्राम भार वर्ग में निशा रोहतक, 48 में प्रीति जींद, बावन में अपर्णा सोनीपत, छप्पन में शिक्षा रोहतक, साठ में कोमल फरीदाबाद, पैंसठ में खुशी करनाल, पिचहत्तर में निधि रेवाड़ी का चयन हरियाणा की टीम में हुआ। लड़कों की टीम में 48 किलोग्राम में साहिल चरखी दादरी, छप्पन में सागर झज्जर, साठ में चिराग हिसार, पैंसठ में सतीश चरखी दादरी, सत्तर में विक्रम भिवानी, अस्सी में ईशु सोनीपत, नब्बे में रोहित सोनीपत व नब्बे प्लस में भारत चरखी दादरी का चयन हरियाणा की टीम में हुआ।
लड़कों की टीम में 48 किलोग्राम में साहिल चरखी दादरी, छप्पन में सागर झज्जर के साथ में चिराग हिसार, पैंसठ में सतीश चरखी दादरी, सत्तर में विक्रम भिवानी, अस्सी में ईशु सोनीपत, नब्बे में रोहित सोनीपत, नब्बे प्लस में भारत चरखी दादरी का चयन हरियाणा की टीम में हुआ। ट्रायल के दौरान संदीप गोस्वामी, सोनिया, दिनेश, अजय, कुलदीप ने ऑफिशियल की ड्यूटी भी निभाई। इस अवसर पर सोनीपत विश्व एसोसिएशन के सचिव विनोद गुलिया भी उपस्थित रहे। पंडित प्रेम अत्री का किया नागरिक अभिनंदन। शहर के बीडीएस कॉम्प्लेक्स में all India Gaud Brahmin education संस्था रोहतक के पूर्व प्रधान पंडित प्रेम अत्री का नागरिक अभिनंदन किया गया। उन्हें शहर के गणमान्य लोगों द्वारा फूलमाला, पगड़ी व शॉल भेंट की गई। इस अवसर पर लोगों को संबोधित करते हुए पंडित प्रेम अत्री ने कहा कि उन्हें लंबे समय से राजनीति के क्षेत्र में कार्य करने का अनुभव रहा है। यदि सोनीपत लोकसभा से कांग्रेस पार्टी द्वारा उन्हें उम्मीदवार बनाया जाता है तो अपने क्षेत्र में वे विकास कार्य करने में कोई कसर नहीं छोड़ेंगे। उन्होंने कहा कि भाजपा सरकार के 10 साल के कार्यकाल में महंगाई, भ्रष्टाचार, बेरोजगारी, अपराध चरम पर पहुंच गया है। प्रदेश के व्यापारी, किसान, कर्मचारी, खिलाड़ी अपनी मांगों को लेकर धरने पर प्रदर्शन कर रहे हैं। प्रदेश के युवा रोजगार पाने के लिए दर दर की ठोकरें खा रहे हैं। प्रदेश में अपराधी बेखौफ हत्या, लूटमार करके जनता को भयभीत करने में लगे हैं, जिस पर सरकार द्वारा अंकुश नहीं लगाया जा रहा है। जबकि कांग्रेस सरकार के कार्यकाल में प्रदेश प्रत्येक क्षेत्र में नंबर एक बना था। शहर व गांव के विकास के लिए करोड़ों रुपए कांग्रेस सरकार द्वारा उपलब्ध कराए गए थे। खिलाड़ियों, किसानों, व्यापारियों को मान सम्मान देने का काम किया गया था। यदि प्रदेश में उनकी सरकार बनती है तो प्रदेश का विकास कराकर नंबर वन बनाने का काम किया जाएगा। इस मौके पर खरखौदा बार एसोसिएशन प्रधान Kamal Sharma, advocate Gajay Singh, master Ramniwas, master Rajpal Parashar, Bharat Sharma, Kishan Parashar, Pandit Suraj Singh, Om Prakash व अन्य गणमान्य व्यक्ति मौजूद रहे। रक्तदान कैंप व स्वास्थ्य जांच कैंप लगा दी फ्री दवाइयां व चश्मे। थाना खुर्द गांव में स्थित द स्टैनफोर्ड स्कूल में चौधरी मामन सिंह नंबरदार ट्रस्ट एवं जीवन ज्योति जन कल्याण सेवा समिति द्वारा अपना चौदहवां स्वैच्छिक रक्तदान कैंप व स्वास्थ्य जांच कैंप लगाया गया। इस रक्तदान शिविर में चौवन रक्तदाताओं ने रक्तदान किया और स्वास्थ्य कैंप में 160 मरीजों ने अपना चेकअप करवाया, जिसमें 55 मरीजों को संस्था द्वारा चश्मे वितरित किए गए और दवाइयां भी फ्री वितरित की गई। कैंप में मुख्य अतिथि के तौर पर doctor Ramniwas, chairman Haryana hospital, Dharmveer Dahiya, पूर्व रेड क्रॉस अधिकारी और Mahavir Sonipat blood bank director ने रक्तदाताओं को बैच लगा प्रोत्साहित किया। कैंप में द स्टैनफोर्ड स्कूल के चेयरमैन उत्सव दहिया एवं जीवन ज्योति जन कल्याण समिति के अध्यक्ष सत्येंद्र दहिया ने बताया कि रक्तदाता को हर तीसरे महीने में रक्तदान करते रहना चाहिए, जिससे अपना स्वास्थ्य भी ठीक रहता है और किसी एक परिवार की जान बचाने में मदद होती है। इससे शरीर में कोई कमजोरी या कोई परेशानी नहीं होती।
कैंप में द स्टैनफोर्ड स्कूल के प्राचार्य संजीत नैन, अमित, परवीन, अमन, सिद्धांत, नीलम, मंजू, पिंकी, ममता, रितिका, पवन, सुमित, परवीन, प्रवेश, नरेश, सुनील, संदीप, छोटू, सोनू, धर्मेंद्र, मंजीत तथा सभी थाना खुर्द निवासियों ने का कैंप को सफल बनाने में सहयोग रहा।
प्रताप स्कूल खरखौदा देश की अग्रणी शिक्षण संस्था। अपने बच्चे के उज्जवल भविष्य के लिए प्रताप स्कूल खरखौदा में दाखिला कराएं। यहाँ छात्रों का आधुनिक शिक्षा सुविधाओं के साथ सर्वांगीण विकास किया जाता है, जिससे प्रताप स्कूल में पढ़े हुए छात्र जज, आईएएस, एचसीएस, लेफ्टिनेंट डॉक्टर व इंजीनियर्स के साथ उच्च पदों को सुशोभित कर रहे और खेलों में देश के लिए मेडल प्राप्त कर देश का नाम रोशन कर रहे हैं। खरखौदा सोनीपत मार्ग पर new industrial site launch. Kharkhoda व आईएमटी में अलग अलग साइज के इंडस्ट्रियल प्लाट लेने के लिए प्रधान ग्रुप से संपर्क करें। प्लाट मालिक के साथ सीधी मीटिंग करने के लिए तिरानवे पाँच सौ पचपन पचास जीरो जीरो नौ पर संपर्क करें।
लगातार खबरों से बने रहने के लिए चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें। धन्यवाद।